नमस्कार। Economic reforms के पहले लेक्चर में हमने देखा कि 1991 में वो कौन सी आर्थिक, राजनैतिक और अंतर्राष्ट्रीय स्थितियाँ थी जिसकी वजह से हमने आर्थिक सुधारों की शुरुआत की। आज हम देखेंगे कि 1991 की economic reforms का हमारे देश की अर्थव्यवस्था पर क्या प्रभाव पड़ा और आज भी वो कौन सी चुनौतियाँ हैं जो उन रिफॉर्म्स के बाद भी बनी हुई हैं और सुधारों के 32 साल बाद सरकार को और नीति निर्माताओं को कौन से प्रयास करने चाहिए ताकि हमारा देश समावेशी विकास की राह पर चले। तो चलिए आज इन सारी चीजों पर बात करते हैं। आर्थिक सुधारों के क्या प्रभाव थे जो उन्नीस सौ इक्यानवे में स्वर्गीय पीवी नरसिम्हा राव और डॉक्टर मनमोहन सिंह ने मिलकर भारतीय अर्थव्यवस्था में जो सुधार शुरू किए, बड़े पैमाने पर जो एलपीजी मॉडल को अप्लाई किया गया। एलपीजी मॉडल का मतलब Liberalisation, Privatisation और Globalisation, उदारीकरण, निजीकरण और भूमंडलीकरण। तो इसके क्या प्रभाव पड़े इसको देखते हैं। जो प्रभाव थे वो बड़े व्यापक थे और अर्थव्यवस्था के विभिन्न हिस्से जो थे इस इन सुधारों से प्रभावित हुए। ढाई साल के भीतर ही आपके देश में मुद्रा स्फीति में काफी गिरावट आ गई आर्थिक सुधारों के बाद। उस समय उन्नीस सौ इक्यानवे में जो मुद्रा स्फीति थी लगभग सत्रह फीसदी थी, जो उन्नीस सौ तिरानवे के आसपास घटकर आठ दशमलव पांच फीसदी हो गई। तो आप देखिए कितनी कितनी बड़ी सफलता है एक पॉलिसी मेकर के लिए। उन्नीस सौ इक्यानवे की जब खराब स्थिति थी उस समय हमारे देश में विदेशी मुद्रा भंडार लगभग एक दशमलव दो बिलियन डॉलर के आसपास था और 1994 में ये बढ़कर 15 बिलियन डॉलर हो गया। इसके अलावा जीडीपी का क्या स्थिति रही जीडीपी पे, 1991 में हमारी जीडीपी वन परसेंट के आसपास थी, जीडीपी ग्रोथ रेट, और सिर्फ एक साल या डेढ़ साल के भीतर ही ये चार परसेंट हो गई। 1993 में ये चार परसेंट हो गई। हमारा जो फिजिकल डिफिसिट था उन्नीस सौ नब्बे इक्यानवे में आठ दशमलव चार फीसदी था और उन्नीस सौ बानवे तिरानवे में इसमें काफी गिरावट आई और ये हो गया पांच दशमलव सात फीसदी। इसके अलावा हमारा जो निर्यात था, निर्यात से ही आपकी इकोनॉमी आगे बढ़ती है, हमारा निर्यात सिर्फ दो साल के भीतर ही दोगुना हो गया।
अब यहाँ पर जो हम बात करते हैं कि आपने अपने देश में आर्थिक सुधार तो ला दिए, पर क्या इसका प्रभाव गरीबी कम करने में हुआ या नहीं हुआ? तो अगर हम लॉन्ग टर्म परिप्रेक्ष्य में अगर हम देखें कि गरीबी पर क्या प्रभाव पड़ा तो उसके पहले एक बेसिक सा एक बुनियादी सा कंसेप्ट देखते हैं कि जो डेवलपमेंट होता है उससे गरीबी कैसे कम होती है। पहला होता है trickle down theory. Trickle down theory का क्या मतलब? टपकने का सिद्धांत। <clears throat> अगर ऊपर मतलब स्तरीकरण के जो ऊपर लोग हैं जिनके पास ज्यादा पैसा है, अगर उनका विकास होता है तो वो पैसा टपकने के सिद्धांत से नीचे नीचे तक पहुँचता है। ये एक मान्यता है विकासवादी जो अर्थ अर्थशास्त्री हैं उन, उनके अंदर। और दूसरा है, जब आर्थिक सुधार हो रहे हैं तो सरकार के पास टैक्सेशन से, कराधान से और विभिन्न योजनाओं से पैसे आ रहे हैं सरकार के पास, यानी कि सरकारी खजाना बढ़ रहा है और सरकार उस पैसे का इस्तेमाल विभिन्न प्रकार की योजनाओं, गरीबी उन्मूलन और वंचित वर्ग के सशक्तिकरण में कर सकती है। यानी कि इस तरह विकास जो होता है किसी भी देश में गरीबी को कम करने में बड़ी भूमिका निभाता है। तो गरीबी कम करने के लिए क्या रणनीतियाँ होनी चाहिए? दो प्रमुख रणनीतियों की बात करते हैं अर्थशास्त्री। कौन से दो प्रमुख रणनीतियाँ हैं? <clears throat> पहला, आपकी जो इकोनॉमी की ग्रोथ रेट है उसको तेज करिए। जब ग्रोथ रेट तेज होगी तो जीडीपी बढ़ेगा, जीडीपी बढ़ेगा तो हमारे देश में गरीबी कम होगी। और दूसरा, सरकार जो है वंचित और जरूरतमंद लोगों की मदद के लिए विशेष तरह के कार्यक्रम करे और उन कार्यक्रम पर जोर दे। उन्नीस सौ इक्यानवे में जब हमने सुधारों की शुरुआत की तो भारत की अर्थव्यवस्था लगभग 6.3 परसेंट की रफ्तार से आगे बढ़ रही थी। और उससे क्या हुआ, क्योंकि जब 1991 में हमारी क्राइसिस थी उस समय हमारा जो जीडीपी ग्रोथ रेट था सिर्फ वन परसेंट पहुँच गया था, 1.1 परसेंट, लेकिन लगभग छह गुना बढ़ गया कुछ साल के भीतर ही। तो सरकार के पास ज्यादा पैसा आ गया, यानी कि संसाधन बढ़े। जब संसाधन बढ़ गए सरकार के पास तो सरकार ने इस पैसे का इस्तेमाल डेवलपमेंट प्रक्रिया में एक बड़ी आबादी को शामिल किया, जो गरीब थे उनकी गरीबी कम करने के लिए विभिन्न प्रकार की योजनाएँ चलाई। अब देखिए, इस तरह जो मैं ये एक्सप्लेन कर रहा हूँ उसका क्या उद्देश्य है। आपकी परीक्षा में जनरल स्टडीज के जो चार पेपर हैं उन सब में ये सारे क्वेश्चन आ रहे हैं, यानी कि economics जो है सिर्फ पेपर तीन तृतीय प्रश्न प्रश्न पत्र तक ही सीमित नहीं रह गया है। आपका जो फर्स्ट पेपर है उसमें मॉडर्न इंडिया में economics से क्वेश्चन आ रहे हैं, तो आप उस economics को कैसे लिखेंगे, उस इकोनॉमिक को उस पार्ट को आप हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव से लिखेंगे, वो वो आपका अप्रोच होना चाहिए। जो सेकेंड पेपर है उसमें economics के क्वेश्चन आ रहे हैं, हर, हर साल आए हुए हैं, आप पेपर उठा के देखिए। तो सेकेंड पेपर में आपका पैटर्न क्या होगा लिखने का, पॉलिटिकल एंगल से लिखेंगे, कॉन्स्टिट्यूशन के विभिन्न एस्पेक्ट्स को देख के लिखेंगे। और जो आपका तृतीय प्रश्न पत्र होगा उसमें तो आप प्योर economics लिखेंगे। इसके अलावा जो चतुर्थ प्रश्न पत्र है आपका, फोर्थ पेपर है जनरल स्टडीज का, उसमें एथिक्स के एंगल से लिखेंगे आप जो economics के क्वेश्चन आए। और इसके अलावा निबंध में क्वेश्चन आए हैं ढेर सारे, तो निबंध के प्रश्नों को कैसे हल करेंगे economics को, उसमें इन्हीं सारी बातों को निबंध के ऐसे के एंगल से लिखेंगे। तो मेरा यही उद्देश्य है कि economics में ये जो सारे जो पेपर हैं उन सब के क्वेश्चंस को कवर किया जाए। तो आइए अपने मुद्दे पर बात करते हैं, जहां बात कर रहे थे गरीबी में कमी कम करने के लिए सरकार ने क्या प्रयास किए। लेकिन इन प्रयासों के बाद भी भारत में गरीबी बनी हुई है। आप सब देखते हैं हमारे आसपास गरीबी दिखती है। 2011-12 में तेंदुलकर समिति बनाई गई थी, सरकार ने तेंदुलकर समिति बनाई और इस समिति के आंकड़ों के मुताबिक देश में लगभग 22% आबादी गरीबी रेखा के नीचे नीचे थी। 22% का मतलब अगर हम 2011-12 की के समय बात कर रहे हैं तो लगभग 27 करोड़ आबादी गरीबी रेखा के नीचे 2011-12 में थी। लेकिन अभी कुछ दिन पहले सरकार ने जो लोकसभा में आ, बोला है सरकार ने, इस समय देश में 21.9% आबादी गरीबी रेखा के नीचे है। 2022 की बात मैं कर रहा हूं आपसे, यानी कि आज तब पिछले 10 साल में आबादी बढ़ी है, यानी कि आज भी लगभग 27-28 करोड़ लोग देश में गरीबी रेखा के नीचे हैं। तो सरकार किनको गरीब मान रही है? सरकार का कहना है कि अगर व्यक्ति गांव में रहता है तो उसके लिए हर दिन 26 रुपए और शहर में रहने वाले व्यक्ति के लिए 32 रुपए की जो सीमा है अगर वो उसको खर्च नहीं कर पा रहा है तो वो व्यक्ति गरीबी रेखा से नीचे माना जाएगा। और यही नहीं, गरीबी में एक और चुनौती हम देख, देखते हैं। ये चुनौती National Council of Applied Economic Research के जो डेटा है वो बताते हैं कि देश में ग्रामीण और शहरी क्षेत्रों का जो आय है उसका गिनी कोफिशिएंट जो है उसमें क्या बदलाव आया है गिनी कोफिशिएंट में, उसको जरा ध्यान से देखिए। जीरो दशमलव पांच दो था गिनी कोफिशिएंट, और 2011-12 में हो गया 0.55, यानी कि 0.03 बढ़ गया। ये गिनी कोफिशिएंट क्या है? गिनी कोफिशिएंट जो है वो बताता है अमीर और गरीब के बीच कितना डिवाइड है, कितनी खाई है। तो गिनी कोफिशिएंट जितना ज्यादा होगा असमानता उतनी ज्यादा होगी, यानी कि गिनी कोफिशिएंट बढ़ने का मतलब रिफॉर्म्स के बाद भी आज देश में गरीब और अमीर के बीच एक खाई बन रही है और खाई बढ़ रही है। तो ये एक चुनौती है और एक पॉलिसी मेकर के तौर पे आपको जानना जरूरी है कि ये चुनौती क्या है और उन चुनौतियों से कैसे निपटेंगे। यानी कि सुधारों के बाद भी गरीबी तो तेजी से घटी है, लेकिन गरीबी घटने के बाद भी जो असमानता है बढ़ी है, अमीर ज्यादा अमीर हुआ है और जो बहुत गरीब है उसकी गरीबी बढ़ रही है। एक रिपोर्ट आई है जो कि विश्व असमानता रिपोर्ट है, और ये रिपोर्ट क्या कहती है, भारत की शीर्ष दस फीसदी आबादी कुल राष्ट्रीय आय का संतानवे फीसदी हिस्सा उनके पास है और नीचे की जो पचास फीसदी आबादी है उसके पास सिर्फ तेरह फीसदी धन है उसके पास। तो आप देखिए कितना बड़ा, कितना बड़ा गैप है ये, आ, कितना असमानता को कितना दिखाता है कि सिर्फ दस परसेंट के पास आपका कुल पैसे का, कुल नेशनल इनकम का आधे से ज्यादा पैसा है, और जो नीचे जो गरीब लोग हैं पचास फीसदी अगर हम उस आबादी को देखें उसमें से तेरह परसेंट लोगों के पास है। तो ये रिपोर्ट का जिक्र आप करेंगे जब इस तरह के क्वेश्चन आते हैं आपकी परीक्षा में, और क्या आ सकते हैं मैं भी क्वेश्चन डिस्कस करूँगा आपसे। तो इन सारे जो मुद्दों पे हमने चर्चा किया उसका निष्कर्ष क्या है? देखिए, अगर युवाओं के पास पर्याप्त काम के अवसर नहीं होंगे, यानी कि जॉबलेस ग्रोथ, ऐसा ग्रोथ जहाँ पे जीडीपी तो बढ़ रहा है लेकिन लोगों को रोजगार कम मिल रहा है, मिल तो रहा है कम मिल रहा है, और अगर रोजगार में और दिक्कतें हैं तो हम संरचनात्मक बेरोजगारी की बात कर सकते हैं, या फिर मेरे पास स्किल ज्यादा है लेकिन मेरे स्किल के हिसाब से मुझे रोजगार नहीं मिल रहा है। ये सारी चीजें बेरोजगारी के विभिन्न रूप हैं। तो सुधार के बाद की जो अवधि है उसमें जॉबलेस ग्रोथ ज्यादा दिखा है, मतलब ग्रोथ तो बढ़ा, आपका जीडीपी बढ़ा, लेकिन जीडीपी के साथ रोजगार नहीं बढ़ा, कई सालों तक ऐसा हुआ। यानी कि सबसे बड़ी जरूरत क्या है एक पॉलिसी मेकर के लिए कि एक नीति निर्माता जो है उन नौकरियों का सृजन करे, सरकार उन नौकरियाँ, उस तरह की नौकरियाँ बनाए जो कि उच्च गुणवत्ता वाली नौकरियाँ हो और देश में ये अस्थायित्व को बढ़ोतरी बढ़ावा देंगी। <clears throat> क्यों बढ़ावा देंगी कि आपके देश में एक बड़ी आबादी जो है वो युवाओं की आबादी है और ये आबादी बढ़ती जा रही है। तो अगर इनको काम नहीं मिलेगा, ये देश में अव्यवस्था भी पैदा होगी इससे। तो इनको काम मिलना ज़रूरी है, इनको गुणवत्तापूर्ण काम मिलना ज़रूरी है। इसके अलावा centre for monitoring Indian economy की क्या रिपोर्ट है? ये रिपोर्ट अभी हाल में आई है और ये कहती है कि भारत में जो बेरोजगारी दर है वो लगभग आठ फ़ीसदी के बराबर है। तो युवाओं के लिए गुणवत्तापूर्वक जो काम है, एक अस्थायी तरीका है गरीबी को कम करने का। और साथ ही साथ ये डेमोग्राफिक डिविडेंड है भारत में मतलब युवाओं की जो बड़ी आबादी है, उससे हम फ़ायदा कैसे उठा सकते हैं? जब हम उनको काम दें, उनके पास जब काम होगा तो हमारी इकोनॉमी को आगे बढ़ने में मदद करेंगे और हमारा देश विकास की तरफ़ आगे बढ़ेगा। लेकिन चाइना में क्या हुआ और जो भारत में नहीं हुआ? <clears throat> चाइना में ग्रामीण उत्पादकता में ज़्यादा वृद्धि हुई है। गाँव में उत्पादकता बढ़ी है, प्रोडक्टिविटी बढ़ी है। मैंने प्रोडक्टिविटी पे एक बहुत अच्छा लेक्चर दिया हुआ है, आप उसको जाइए और देखिए। लेकिन भारत में ग्रामीण उत्पादकता में कम वृद्धि हुई है। उसकी वजह ये क्या रही, चाइना में रूरल एंटरप्रेन्योर्स की बड़ी संख्या रही, बड़ी बड़ी तादाद रही रूरल एंटरप्रेन्योर्स की, ग्रामीण उद्यमियों की। और इस बारे में मैं एक बड़ा, सरकार की बड़ी महत्वपूर्ण योजना है जिसका ज़िक्र मैं आपसे करना चाहूँगा। भारत सरकार की जो कॉमन सर्विस सेंटर्स की जो स्कीम है डिजिटल इंडिया के तहत, जिसमें आज लगभग साढ़े चार लाख कॉमन सर्विस सेंटर देश के दूर दराज इलाकों में काम कर रहे हैं। तो ये रूरल एंटरप्रेन्योर्स ग्रामीण उद्यमशीलता को बढ़ा रहे हैं, ग्रामीण उत्पादकता को बढ़ा रहे हैं। ये ज़िक्र करेंगे आप अपनी परीक्षा में, मेंस की परीक्षा में, और ये आपको अच्छे मार्क्स दिलाने में मदद करेगा। तो ये सारी चीज़ें आपके देश में सरकार की तरफ़ से कोशिश ये चीज़ें की जा रही हैं ताकि हम अपनी इकोनॉमी को हम नया एक डायरेक्शन दें। रघुराम राजन ने 2014 में एक बड़ा अच्छा स्टेटमेंट दिया। देखिए क्या दिया, मैं आपके स्क्रीन पर लिखा हूँ। साल 2014 में रघुराम राजन का एक बड़ा महत्वपूर्ण स्टेटमेंट था, भारत के पूर्व आरबीआई गवर्नर। इन्होंने इन्होंने बताया 2014 में कि भारत ने कृषि उत्पादन में ज़्यादा बढ़ोतरी किए बिना ही गाँव में रोज़गार गारंटी योज, योजनाएँ चलाई और फ़सलों के लिए न्यूनतम समर्थन मूल्य दिया। तो इससे क्या हो गया? इनसे थोड़ा सा नुकसान हो गया। थोड़ा सा क्या नुकसान हुआ कि गाँव में तो कृषि उत्पादन बढ़ नहीं रहा है और जब रोज़गार गारंटी योजनाएँ चली तो रोज़गार देना सरकार के लिए अनिवार्य हो गया, तो लोगों को रोज़गार मिले। रोज़गार मिले और न्यूनतम समर्थन मूल्य से उन कृषक भाइयों के पास अपनी उपज का पैसा भी आ गया पर्याप्त, तो उनके पास हाथ में अधिक पर्याप्त पैसा आ गया। जब पैसा आ गया तो यानी कि अब वो खर्च ज़्यादा करेंगे और जो ही खर्च ज़्यादा करेंगे ये क्या बढ़ाएगा? मुद्रास्फीति बढ़ाएगा, क्योंकि हमारा हमारी उत्पादक।
हमारी उत्पादकता तो वही बनी रही, लेकिन लोगों के हाथ में खर्च के लिए ज़्यादा पैसा आ गया। तो इससे क्या हुआ? मुद्रा स्फीति बढ़ी। तो ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट फैक्ट है जिसको ध्यान देने की ज़रूरत है कि बिना ग्रामीण उत्पादकता में बढ़ोतरी किए हुए, किसी उत्पादन में बढ़ोतरी किए हुए जो लोगों के हाथ में पैसे आए, इससे वस्तुओं सेवाओं की मांग बढ़ी और इससे क्या हुआ? मुद्रा स्फीति बढ़ी। लेकिन 2014 के बाद से सरकार ग्रामीण बुनियादी ढांचे में बजटीय खर्च को लगातार बढ़ा रही है। तो अब मैं ये सारी चीज़ें क्यों बता रहा हूँ? 91 के बाद अच्छी स्थिति आ गई, फिर कुछ चुनौतियाँ आ गई, फिर अच्छी स्थिति आ गई। ये अप्स एंड downs पर आपके एग्ज़ाम में बहुत अच्छे क्वेश्चन बनते हैं। कैसे बनते हैं मैं अभी बताऊँगा आपको। अभी आप ध्यान में रखिए कि जो अप्स एंड downs हैं, इनको हम कैसे अप्लाई करेंगे मुख्य परीक्षा में। तो साल 2014 के बाद से सरकार ने ग्रामीण बुनियादी ढांचे पर बजटी खर्च को बढ़ाया है ताकि गाँव में इंफ्रास्ट्रक्चर बढ़े, कृषि उत्पादन को बढ़ाने में लोगों के पास ज़्यादा संसाधन हो और जिससे हमारे देश का चहुमुखी विकास हो। तो ये सारी बातों के साथ अगर हम चुनौतियों की बात करें, चुनौतियाँ क्या हैं? देखिए, एक तो ये है कि अभी कुछ दिन पहले ही ये बात कही गई है कि भारत को अधिक सीमा शुल्क लगाने से बचना चाहिए। इसका क्या मतलब हुआ? देखिए, थोड़ा सा व्यापार घाटा बढ़ा है भारत का। विभिन्न मोर्चों पर आप देख सकते हैं कि हमारा आयात बढ़ रहा है, लेकिन निर्यात, हमारा निर्यात नहीं बढ़ रहा है। तो सरकार एक अच्छी मंशा के साथ क्या कर रही है? टैरिफ शुल्क लगा रही है, सीमा शुल्क लगा रही है कि जो हमारे देश में आयात है उस पर शुल्क लगे तो हमारी जो घरेलू अर्थव्यवस्था है उसको बढ़ावा मिले। लेकिन इससे एक दिक्कत आ रही है। दिक्कत ये आ रही है कि दुनिया की कई बड़ी कंपनियाँ चाइना के बजाय भारत की तरफ़ देख रही हैं। चाइना में निवेश करने के बजाय भारत की तरफ़ देख रही हैं। इसके कई वजह हैं। दो महत्वपूर्ण वजह आपको पता है। एक तो कोविड कोविड के प्रसार ने चाइना की इमेज को खराब किया है और दूसरा चाइना की जो आक्रामक नीतियाँ हैं, जो जो कंफ्लिक्ट वाली नीतियाँ हैं, उससे भी विभिन्न प्रकार के निवेशक हतोत्साहित हुए हैं। तो दुनिया भर की जो प्रमुख कंपनियाँ हैं वो भारत की तरफ़ देख रही हैं, लेकिन आप तो सीमा शुल्क बढ़ा रहे हैं। तो सीमा शुल्क क्या करेगा? सीमा शुल्क ऐसी कंपनियों को हतोत्साहित करेगा। और आप देखिए, अगर भारत में ज़्यादा सीमा शुल्क होगा तो वो क्या करेंगे? ऐसे देश वियतनाम की तरफ़ चले जाएँगे, जहाँ पर नीतियाँ, आर्थिक नीतियाँ भारत से बहुत ज़्यादा लचीली हैं, बहुत ज़्यादा लचीली हैं वियतनाम, और वो भारत से ज़्यादा स्टेबल देश भी है भारत की तुलना में। तो ऐसे देश वियतनाम में ज़्यादा पूंजी लगाएँगे। तो ये एक सुझाव भी है, आपकी परीक्षा में आता है ना, क्या सुझाव देना चाहते हैं, तो यही सुझाव आप लिख सकते हैं अपनी कॉपी में, और ये मुख्य परीक्षा के लिए आपके लिए अच्छा सुझाव है कि भारत को सीमा शुल्क पर ज़्यादा ज़ोर देने के बजाय हमें अपनी नीतियों को थोड़ा उदार बनाना चाहिए।
अब जिन मैं क्वेश्चंस की बात कर रहा था वो क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे हैं, क्वेश्चन को नोट करिए और यही क्वेश्चन अब आपकी परीक्षा में बनते हैं। इसके पहले जो क्वेश्चन आए थे इकोनॉमिक रिफॉर्म से, कोई ऐसा साल नहीं है जब इकोनॉमिक रिफॉर्म्स में आईएएस की प्रीलिम्स और मेंस की परीक्षा में क्वेश्चन नहीं आते हो। लेकिन पिछले दो तीन साल से रिफॉर्म्स में क्वेश्चन तो आ रहे हैं, पर वो क्वेश्चन घूम गए हैं थोड़े से। तो अब क्या क्वेश्चन आएँगे, देखिए मैंने आपके स्क्रीन पर लिखा हुआ है, इन क्वेश्चन को ध्यान दीजिए। पहला, भारत की विकास यात्रा उतार चढ़ाव की कहानी रही है। भारत के आर्थिक विकास पथ और प्रमुख बाधाओं की जांच करें। The growth journey of India has been a tale of ups and down. Examine India's economic growth trajectory and major obstacles. तो एक मैंने अभी उतार चढ़ाव वाली कुछ बातें मैं अभी शुरू में मैंने किया, अभी आगे भी करूंगा विस्तार से। दूसरा जो संभावित क्वेश्चन है वो है क्या, एक स्टेटमेंट है, For a stronger economy we need economic reform beyond liberalisation. एक मजबूत अर्थव्यवस्था के लिए हमें उदारीकरण से थोड़ा आगे बढ़ना होगा, अपनी, अपनी दिशा को थोड़ा और आगे ले जाना होगा और उदारीकरण से आगे जाकर आर्थिक सुधार करने पड़ेंगे। इसको समझाएं। तो ये दो क्वेश्चन आज की क्लास में जो भी मैंने पहले बताया और आगे बताऊंगा, इन क्वेश्चन सवालों के जवाब इस लेक्चर में है। आप इनको ध्यान से समझिए, नोट करिए और मुझे लिख के दिखाइए। तो आइए आगे बढ़ते हैं। तो इन सारी चीजों में हम पहले बात करें कि भारत के पक्ष में बातें क्या हैं, कौन सी ऐसी चीजें हैं जो भारत को एक मजबूत स्थिति में खड़ा करते हैं। तो दो तीन बातें हैं, ध्यान से सुनिएगा, बहुत इंटरेस्टिंग है। पहला, पिछला, पिछले दो तीन साल बड़े मुश्किल रहे हैं पूरी दुनिया के लिए। और क्यों मुश्किल रहे हैं, आप सभी को पता है कि कोविड ने पूरी दुनिया की अर्थव्यवस्था में, पूरी दुनिया में स्वास्थ्य क्षेत्र में और सामाजिक क्षेत्र में बहुत सारी दिक्कतें पैदा की हैं कोविड ने। कोविड की वजह से भारत भी इससे अछूता नहीं रहा है। उसके बाद भी भारत में आप देख रहे हैं हमारा जो बैलेंस ऑफ पेमेंट है वो सरप्लस में है पिछले दो साल से। हमारा बैलेंस ऑफ पेमेंट सरप्लस में है। तो ये बहुत अच्छी बात है कि हमारा बैलेंस ऑफ पेमेंट सरप्लस में है। इसके अलावा दूसरा क्या है, भारत ने यूनाइटेड किंगडम को पछाड़ दिया है। किस चीज में? भारत बन गया है यूनाइटेड किंगडम से भी बड़ी इकोनॉमी बन गया है और ये बन गया है फिफ्थ लार्जेस्ट इकोनॉमी दुनिया का। और इस समय भारत की जो जीडीपी है लगभग 3.53 ट्रिलियन डॉलर है। तो ये भी बड़ी अच्छी बात है, बड़े उत्साहजनक ये रिपोर्ट है हमारे लिए। तो ये जो कुछ दो बातें मैंने बताया, इसके अलावा और भी क्या चीजें हैं जो भारतीय इकोनॉमी को मजबूत बनाती हैं, जो मैंने क्वेश्चन मैंने अभी दिया था ना, पहले अप्स एंड डाउन्स की बातें करनी है और उसके बाद क्या चीजें आपके फेवर में हैं। तो दो चीज फेवर में मैंने आपको बता दिया। तीसरा क्या फेवर है, हमारी जो इकोनॉमी है ये डोमेस्टिक फैक्टर से गाइड होती है। अब डोमेस्टिक फैक्टर से गाइड होती का मतलब घर का खर्च, घर घर में ही घर का पैसा रह जाता है। हमारी जो जरूरतें हैं घर में पूरी हो जाती हैं और इसके अलावा हम अपनी जरूरतों के लिए हमें बाहर निर्भर भी नहीं रहना पड़ता। यानी कि हमारी जो economy है domestic demand domestic demand driven है। हमारी अपनी मांग इतनी ज़्यादा है तो हम जो भी प्रोडक्शन करेंगे हमारे घर में ही खपत हो जाती है। तो ये सारी चीज़ें हैं। इसके अलावा और क्या है? भारतीय जो अर्थव्यवस्था है बंद नहीं रह गई है। बंद अर्थव्यवस्था आप समझते हैं, ऐसी अर्थव्यवस्था जहाँ नीतियाँ कठोर होती हैं, जहाँ विदेशी निर्यातकों को, विदेशी कंपनियों को दूसरे देश में जाने में दिक्कत होती है, हमने सारी नीतियों को उदार बनाया है, हल्का बनाया है, जिससे हमारी economy बंद नहीं रह गई है और हमारी economy कंपीट कर रही है। हमारी अर्थव्यवस्था प्रतिस्पर्धी हो गई है और विभिन्न प्रकार की रिपोर्ट कहते हैं कि आने वाले लगभग 20 से 23 साल में भारत एक मध्यम आय वाला देश बन जाएगा, जहाँ गरीब और अमीर के बीच खाई भी नहीं रहेगी। इसके अलावा अगर डेमोग्राफिक डिविडेंड की बात करें तो भारत में पैंसठ फ़ीसदी भारतीय जो है कामकाजी आयु के हैं, वर्किंग एज के हैं। और ये जो वर्किंग एज जो है लगभग भारत में 2000 अभी 2022 2023 है तो 2023 नहीं, लगभग 2050-55 तक हमारी ये आबादी बनी रहेगी, वर्किंग एज पॉपुलेशन बनी रहेगी। तो उससे फ़ायदा क्या होगा? हम अपने देश में इन युवाओं को रोज़गार देंगे, इसके अलावा हम आउटसोर्सिंग के रूप में दुनिया की अर्थव्यवस्थाओं से जुड़ेंगे, भूमंडलीकरण की स्थिति है, और उसके बाद दुनिया की अर्थव्यवस्था से जुड़कर हम अपनी economy को मज़बूत करेंगे। इकोनॉमिक सर्वे जो पिछले साल आया था 2021-22 का, वो बताता है कि कोविड के क्राइसिस के बाद भी 2020-21 में एग्रीकल्चर सेक्टर में हमारा ग्रोथ रेट 3.6 परसेंट रहा है। ये बहुत बड़ा नंबर है कोविड की क्राइसिस में। और 2020-21 में तीन दशमलव छह फ़ीसदी और उसके अगले साल यानी कि 2021-22 में उससे भी ज़्यादा यानी कि तीन दशमलव नौ फ़ीसदी की वृद्धि दर्ज की गई। यानी कि हमारा कृषि क्षेत्र कोविड से, कोविड का असर इस पर बहुत कम पड़ा है, मामूली पड़ा है और ये हमारी अर्थव्यवस्था के लिए बहुत ही अच्छी बात है। इसके अलावा और कौन सी चीज़ें भारत के फेवर में है? भारत का जो फ़ूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री है वो एक सनराइज इंडस्ट्री के रूप में उभर रहा है। वो तेज़ी से विकास कर रहा है, विभिन्न प्रकार के उसमें रोज़गार पैदा हो रहे हैं और देश की economy को मज़बूत कर रहा है। इसके अलावा और कौन सी चीज़ें भारत के फेवर में है? भारत में बिज़नेस बिज़नेस आउट जो बीपीओ सर्विसेज़ है, बिज़नेस प्रोसेस आउटसोर्सिंग है, बिज़नेस प्रोसेस आउटसोर्सिंग की स्थिति बहुत अच्छी है और उससे लोगों को रोज़गार मिल रहे हैं। अंग्रेज़ी बोलने वाले लोगों की बड़ी संख्या इस देश में मौजूद है और ये लोग टेक्नोलॉजी ड्रिवन है, टेक्नोलॉजी सेवी हैं, जिसकी मदद से वो दुनिया के विभिन्न कंपनियों में रोज़गार पा सकते हैं और हमारे देश की अर्थव्यवस्था में वो आगे बढ़ने में योगदान दे सकते हैं। तो ये तो प्रमुख बातें हो गई कि क्या अप्स एंड downs हैं, क्या फेवर है, क्या कमियाँ हैं। अब हम सुझाव की बात करेंगे। अगर हम आने वाले भविष्य में अगर हम चाहते हैं कि भारत में जो ये आबादी वाला जो लाभांश है, जो युवा वर्ग ज़्यादा संख्या में है, अगर उनका, उनकी योग्यता का हम दोहन करना चाहते हैं, उनको देश की इकोनॉमी में जोड़ना चाहते हैं, तो हमें क्या करना चाहिए? हमें देश का जो पारंपरिक स्कूल एजुकेशन सिस्टम है उसको स्किल से जोड़ें। बच्चों को पारंपरिक एजुकेशन तो दे ही, साथ में हम उनके साथ उनको विभिन्न प्रकार के कौशल कार्यक्रम दें। तो ये इससे क्या होगा, बच्चे 18 साल या 20 साल की अवस्था में ही कुछ रोज़गार शुरू कर सकते हैं और अपने पैरों पर खड़े हो सकते हैं। इस मामले में पेरू ने बड़ा अच्छा काम किया है और पेरू ने इनोवा स्कूल स्टार्ट किया है। इनोवा मतलब इनोवेशन बेस्ड स्कूल, ऐसे स्कूल जहाँ पर नए नवाचार आधारित हैं, विभिन्न प्रकार के इनोवेशंस को बढ़ावा दिया जा रहा है। तो पेरू ने इनोवा स्कूल्स में ही बच्चों को स्किल से लैस करना शुरू कर दिया है और वहाँ पर एजुकेशन को स्किल से इंटीग्रेट करके इन स्कूलों में काम किया जा रहा है। इसके अलावा भारत को क्या करना चाहिए, ये भी एक महत्वपूर्ण सुझाव है। स्पेशल इकोनॉमिक जोन में सरकार को विशेष तौर पर ध्यान देना चाहिए। तो इससे क्या होगा, अगर हम स्पेशल इकोनॉमिक जोन को मज़बूत करना चाहते हैं तो हमें विदेशी निवेश को बढ़ाना पड़ेगा और हमारा निर्यात बढ़ेगा, हमारा रीजनल जो डेवलपमेंट है वो सारी चीज़ें बढ़ेगा। तो इन सारी चीज़ों को जोड़कर हमें स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स को बढ़ाने की बात करनी चाहिए। इस बारे में एक बड़ी अच्छी, बड़ी महत्वपूर्ण समिति सरकार ने बनाई थी 2018 में और वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय भारत सरकार ने बाबा कल्याणी के लीडरशिप में एक समिति बनाया 2018 में और और इस समिति ने अपनी सिफारिशें दी। बाबा कल्याणी कौन है? ये भारत के प्रमुख उद्योगपति हैं और भारत फोर्ज कंपनी के चेयरमैन हैं।
और ये भारत के 100 अमीर लोगों में से इनका स्थान 66 है। और इन, इनका बड़ा योगदान है देश में उद्यमशीलता में और उद्योग जगत में। साल 2008 में इनको पद्म भूषण से सम्मानित किया गया था। तो एक छोटा सा फैक्ट है आपके प्रीलिम्स के लिए जो मैं सोचा कि यहाँ पे बता दूँ। तो बाबा कल्याणी की जो समिति थी, उन्होंने सिफारिश किया कि एसईजेड में जो छोटे उद्योग हैं उनको ज़्यादा प्रोत्साहित किया जाए। जो अति अति सूक्ष्म उद्योग हैं छोटे छोटे जो इंडस्ट्रीज़ हैं, उनको ज़्यादा प्रोत्साहित किया जाए और इनको एसईजेड में लाया जाए और एसईजेड में इनके, इनमें निवेश को बढ़ाया जाए एमएसएमईज को बढ़ाया जाए। Micro and small medium enterprises हैं, उनमें निवेश को बढ़ाया जाए। और इसके अलावा एसईजेड में विभिन्न क्षेत्रों के लिए अलग अलग विभिन्न प्रकार की प्रोत्साहन योजनाएँ चलाई जाएँ। और ये ये सिफारिश उन्होंने दी है। तो एक क्वेश्चन आपकी परीक्षा के लिए बन गया यहाँ पे कि बाबा कल्याणी समिति किस क्षेत्र से संबंधित है। तो एसईजेड में इन्होंने सिफारिशें दी थी। इस विशेष आर्थिक क्षेत्रों में इन्होंने मध्यम और अति सूक्ष्म उद्योगों के विकास की बात कही है इन्होंने। तो ये भी आपको याद रखना है। अब मैं एसईजेड की बात कर रहा हूँ, स्पेशल इकोनॉमिक जोन की बात कर रहा हूँ। तो जरा देखते हैं कि एसईजेड क्या होते हैं। एसईजेड क्या होते हैं? किसी देश के भीतर ऐसे इलाके होते हैं जो कि शुल्क मुक्त होते हैं। मतलब यहाँ पर आप किसी तरह का टैक्स इनको आपको नहीं देना पड़ता है और यहाँ पे निवेश को प्रोत्साहित किया जाता है। रोज़गार प्रोत्साहित करने के लिए सरकार इनके लिए एक अलग कानून बनाती है और ताकि यहाँ से एक्सपोर्ट को भी ज़्यादा से ज़्यादा प्रोत्साहित किया जा सके। तो व्यापार को बढ़ाने का उद्देश्य ही है एसईजेड की स्थापना। जो पहला जो ईपीजेड था, एक्सपोर्ट प्रोसेसिंग जोन था, ये साल 1965 में भारत में कांडला में गुजरात में स्थापित किया गया था। और बाद में देखा गया कि जो ईपीजेड है इसमें कुछ चुनौतियाँ आ रही हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर की चुनौतियाँ आ रही हैं, ब्यूरोक्रेटिक हर्डल्स आ रही हैं। तो सरकार ने इन सारी चुनौतियों को, इन कमियों को दूर किया और इसी ईपीजेड को रिफॉर्म करके इसका नाम एसईजेड कर दिया, special economic zone. Export processing zone को एसईजेड में कन्वर्ट कर दिया सरकार ने। और इसके लिए अधिनियम पारित किया साल 2005 में, विशेष अधिनियम, और साल 2006 में इनको लागू किया गया। तो इस अधिनियम के क्या उद्देश्य थे कि यहाँ पे अतिरिक्त आर्थिक गतिविधियों को बढ़ावा दिया जाए, विभिन्न प्रकार की वस्तुओं और सेवाओं के निर्यात को बढ़ावा दिया जाए, रोज़गार पैदा किया जाए, घरेलू निवेश और विदेशी निवेश दोनों को बढ़ावा दिया जाए और बुनियादी सेवाओं का विकास किया जाए।